Hello friends, welcome back to the another video. तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं national eligibility cum entrance test UG 2024 का। अगर आपने यहाँ पे फॉर्म अप्लाई किया है NEET UG 2024 का और आपको फॉर्म अप्लाई करने के पश्चात पता चल रहा है कि आपका जो फॉर्म होता है इसमें आपने किसी न किसी प्रकार का जानकारी आपसे मिस्टेक हो गया है और आपको करेक्शन करने की आवश्यकता पड़ रहा है, एडिट करने की आवश्यकता पड़ रहा है, तो आप फॉर्म को कैसे एडिट या करेक्शन करेंगे, आज की वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी दिया जाएगा। अगर आपने फॉर्म को फाइनली सबमिट कर चुके हैं तो कैसे एडिट करेंगे, अगर आपने फॉर्म को फाइनली सबमिट नहीं किया है तो कैसे एडिट करेंगे, फॉर्म में क्या-क्या जानकारी आप एडिट कर पाएंगे, कैसे आपको जानकारी को एडिट करना है, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से दिया जाएगा। तो आप इस वीडियो को क्या करेंगे, पूरा लास्ट तक वॉच करेंगे। सबसे पहले देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो भी कैंडिडेट ने अगर आपने फॉर्म को फाइनली सबमिट नहीं किया है और आपने फ़ीस भी पेमेंट नहीं किया है तो आप जैसे इसका जो डैशबोर्ड होता है इसमें आप जैसे लॉगिन होंगे तो आपको इस प्रकार इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आप कंप्लीट एप्लीकेशन फॉर्म में क्लिक करेंगे तो आप यहाँ से कोई भी जानकारी एडिट कर सकते हैं। जैसे कि देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं कंप्लीट एप्लीकेशन फॉर्म में क्लिक करता हूँ तो आपका जो भी यहाँ पे जानकारी होता है वो सारी जानकारी आप यहाँ पे एडिट कर सकते हैं। जैसे कि देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आपको पर्सनल डिटेल एडिट करना है तो आप यहाँ पे पर्सनल डिटेल में क्लिक करेंगे। ऐसे ही अगर आपको यहाँ पे अगर एग्ज़ाम सेंटर आपको चेंज करना है, क्वालिफिकेशन में अगर आपको चेंजेस करना है, एडिशनल फ़ोटो सिग्नेचर में कोई भी जानकारी चेंज करना है, वो आप क्या करना है उसमें आपको क्लिक करना है। जैसे क्वालिफिकेशन में चेंज करना है तो आप यहाँ पे क्वालिफिकेशन डिटेल में क्लिक करेंगे तो आपका जो भी क्वालिफिकेशन का जो जानकारी होता है वो आपका खुल के आ जाएगा। अब इसमें आप जो भी जानकारी चेंज करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। पर देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आपने फॉर्म को फाइनली सबमिट कर चुके होंगे, फीस को पेमेंट कर चुके होंगे, तो आप यहाँ पे कोई भी बटन को क्लिक करेंगे तो ये आपका वर्क नहीं करेगा। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका ये आपका मतलब आपने अगर आपने फॉर्म को फाइनली सबमिट कर चुके होंगे तो अभी जो होता है ये आपका बटन वर्क नहीं करेगा, पर इसके लिए भी अलग से आपको डेट दिया जाएगा। मतलब कि अगर आपने फॉर्म को फाइनली सबमिट कर चुके होंगे तो आपका जो फॉर्म होता है अभी करेक्शन नहीं होगा, पर आने वाला जो डेट होता है इसमें इसका ऑफिशियल जो वेबसाइट होता है इसके द्वारा अलग से डेट जारी किया जाएगा करेक्शन या एडिट करने के लिए। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं सबसे पहले इसका जो ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन होता है वो मैं यहाँ पे ज़रा सा आपको बताना चाहता हूँ। इसके बाद मैं आगे का जो भी स्टेप होता है वो मैं आपको बताऊँगा। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे इसका ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन होता है इसको आप जैसे ओपन करेंगे तो आप इस प्रकार का इंटरफेस देख पाएंगे। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे सिंपली क्या करना है, आपको ऊपर के स्क्रॉल कर लेना है। यहाँ पे आपको जाना है इंपोर्टेड डेट के सेक्शन में। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आप जैसे इंपोर्टेड डेट के सेक्शन में आएंगे तो आप यहाँ पे देख पाएंगे अप्लाई करने का जो डेट रहेगा वो आपका यहाँ पे 9 फरवरी 2024 से आपका स्टार्ट हो गए थे।
अप्लाई करने का जो लास्ट डेट रहेगी वो आपका यहाँ पे 9 मार्च 2024 रहने वाला है। पर देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जो करेक्शन का जो होता है यहाँ पे आपका डेट नहीं दिया गया है, पर आपका जो करेक्शन का जो डेट होता है वो आपका जल्द ही आने वाला है। अब कब आएगा ये भी मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका करेक्शन का तो यहाँ पे आपका विंडो ओपन होगा, ये कंफर्म है। बहुत सारे कैंडिडेट यहाँ पे डाउट में है कि करेक्शन का जो विंडो होता है वो आएगा या नहीं आएगा। तो यहाँ पे बता देता हूँ फ्रेंड्स, यहाँ पे करेक्शन का जो विंडो होता है वो आपका आने ही वाला है, क्योंकि देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपको ये आपको यहाँ पे क्लियरली यहाँ पे मेंशन कर दिया गया है कि आपको बाद में यहाँ पे नोटिफिकेशन के द्वारा आपको बताया जाएगा। इसका ऑफिशियल जो वेबसाइट होता है इसमें आपको क्लियरली मेंशन कर दिया गया है कि बाद में आपको इसके लिए अलग से डेट जारी किया जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे करेक्शन का जो डेट होता है वो आपका कब आएगा ये भी मैं आपको बता देता हूँ। जैसे देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अप्लाई करने का जो डेट रहेगा वो आपका 9 मार्च 2024 यहाँ पे रहने वाला है। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जो करेक्शन का जो डेट होता है वो आपका आ जाएगा, मतलब कि आपका यहाँ पे 10 मार्च 2024 से आपका जो करेक्शन का जो विंडो होता है वो आपका ओपन हो जाएगा। इससे पहले आपका नोटिफिकेशन जो होता है वो आपका जारी किया जाएगा कि आपका करेक्शन का जो विंडो होता है वो आपका कितने दिन के लिए ओपन रहने वाला है। इसके लिए अलग से एक नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। जैसे वो नोटिफिकेशन जारी होता है अलग से मैं एक वीडियो अपलोड कर दूंगा। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ये तो आप लोगों को कंफर्म हो गया है कि आप यहाँ पे करेक्शन का जो विंडो होता है कब ओपन होने वाला है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे करेक्शन का जो विंडो होता है वो ओपन होगा तो क्या-क्या जानकारी एडिट कर पाएंगे ये भी मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे शॉर्ट में। सबसे पहले देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो भी कैंडिडेट ने मोबाइल नंबर और ईमेल को वेरीफाई कर चुके हैं उनका मोबाइल नंबर और ईमेल कभी भी चेंज नहीं होगा, क्योंकि आपने यहाँ पे मोबाइल नंबर और ईमेल को वेरीफाई कर चुके हैं, वो आपका कभी भी चेंज नहीं होगा। इसके अलावा आप जो भी जानकारी को एडिट करना चाहेंगे, करेक्शन करना चाहेंगे, वो आप कर सकते हैं। यहाँ पे मैं एग्जाम्पल के रूप में बता देता हूँ कि आपका जो जानकारी होता है वो आप कैसे एडिट कर पाएंगे। सबसे पहले देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जैसे करेक्शन का जो विंडो होता है वो आपका ओपन हो जाएगा, तो आप जैसे लॉगिन करते हैं वही स्टेप को फॉलो करके आपको क्या करना है, लॉगिन कर लेना है। पर आपको क्या करना है, करेक्शन का जो विंडो होता है उसके लिए अलग से लिंक एक्टिवेट होगा, उसमें आपको जाके क्या करना है, लॉगिन करना है। जैसे आप लॉगिन करेंगे तो आपको इसी प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आप देख पाएंगे सबसे पहले आपका रजिस्ट्रेशन देखने को मिलेगा, एप्लीकेशन देखने को मिलेगा, इसके बाद मोबाइल नंबर, यहाँ पे आपको वेरिफिकेशन का मैसेज देखने को मिलेगा, यहाँ पे आपको पेमेंट। ऐसे आप यहाँ पे देख पाएंगे रजिस्ट्रेशन, एप्लीकेशन फॉर्म और आपका पेमेंट, ये तीनों आपका कंप्लीट मिलेगा। Then यहाँ पे आप जैसे नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा एडिट या करेक्शन एप्लीकेशन फॉर्म, इसमें आपको क्या करना होगा, क्लिक करना होगा। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपका जो फॉर्म होता है, जैसे आपने फॉर्म फिल किया था वैसे ही आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। जैसे आपको जानकारी एडिट करना है वो जानकारी आप एडिट कर सकते हैं। एडिट करने के लिए देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको राइट साइड में देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे जैसे कि अगर आपको कॉन्टैक्ट डिटेल एडिट करना है तो आप यहाँ पे सिंपली कॉन्टैक्ट डिटेल में क्लिक करेंगे। ऐसे ही अगर आपको पर्सनल डिटेल में एडिट करना है तो आप यहाँ पे पर्सनल डिटेल में क्लिक करेंगे।
अगर आपको यहाँ पे एग्जाम सेंटर चेंज करना है तो आप यहाँ पे एग्जाम सेंटर भी चेंज कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन में अगर आपको चेंजेस करना है तो क्वालिफिकेशन में भी चेंज कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं एग्जांपल के रूप में बताना चाहता हूँ, जैसे कि अगर आपको फोटो वगैरह चेंज करना है, जैसे क्वालिफिकेशन चेंज करना है तो आप यहाँ पे क्वालिफिकेशन डिटेल में क्लिक करना है। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। जो भी डाटा यहाँ से चेंज करना चाहते हैं वो चेंज कर सकते हैं। जैसे कि अगर आपका पासिंग का ईयर अगर आपको चेंज करना है तो यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। ऐसे ही देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आपका रोल नंबर वगैरह आपका मिस्टेक हो गया है, परसेंटेज वगैरह आपका मिस्टेक हो गया है तो यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। ऐसे अगर आपको फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर में चेंज करना है तो आप यहाँ पे अपलोड डॉक्यूमेंट में क्लिक करेंगे, आपका जो भी डॉक्यूमेंट होता है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। जो भी जानकारी आप यहाँ पे चेंज करना चाहते हैं, जैसे फोटो चेंज करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे चूज फाइल में क्लिक करेंगे। आप इस प्रकार देख सकते हैं आपका जो ऑप्शन होता है वो आपका आ जाएगा। इस प्रकार आप कोई भी जानकारी को एडिट कर सकते हैं, करेक्शन कर पाएंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आप जो भी जानकारी एडिट करेंगे वो जानकारी को आपको यहाँ पे क्या करना है, सेव एंड नेक्स्ट में क्लिक करना है। डाटा को अगर आप यहाँ पे सेव नहीं करेंगे तो आपका डाटा चेंज नहीं होगा, वही डाटा रहने वाला है। इसीलिए आप जो भी डाटा यहाँ पे चेंज करते हैं उसके बाद आपको यहाँ पे डाटा को सेव एंड नेक्स्ट में क्लिक करना है। इसके बाद आपको क्या करना है, फिर से फाइनली सबमिट कर देना है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे बहुत सारे कैंडिडेट का ये क्वेश्चन होगा कि फ़ीस लगेगा या नहीं लगेगा। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे करेक्शन के लिए आपको कोई भी फीस वगैरह नहीं लगने वाला है। अगर लगेगा तो इसके लिए अलग से जो नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा उसमें आपको बताया जाएगा कि क्या आपका फीस लगने वाला है। अभी के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये जानकारी पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर करेंगे ऐसे ही अपडेट पाने के लिए। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आपको ये जानकारी चाहिए होगा कि आपको यहाँ पे जैसे कि पर्सनल डिटेल एडिट करके दिखाइए, तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ये भी जानकारी को एडिट कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ पे पर्सनल डिटेल में क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ स्टेप्स, जैसे अगर आपका नाम अगर चेंज करना है तो आप यहाँ पे कर सकते हैं। बहुत सारे कैंडिडेट का यहाँ पे डाउट होगा कि यहाँ पे जानकारी एडिट होगा या नहीं होगा, तो यहाँ पे मैं आप लोगों को बता देता हूँ एग्जाम्पल के रूप में कुछ इसी टाइप से आपका देख सकते हैं करेक्शन का जो विंडो होता है ओपन होगा, तो आप इसी टाइप से जानकारी को एडिट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे मैं आपको करके दिखा रहा हूँ। इसी प्रकार आप यहाँ पे जो भी जानकारी एडिट करना चाहेंगे वो आप यहाँ पे कर सकते हैं। इस प्रकार जानकारी है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको जानकारी पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर करेंगे ताकि आने वाले जो भी अपडेट होंगे वो आपको मिल जाएगा। यहाँ पे सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि सब्सक्राइब करेंगे तभी जो भी वीडियो मैं अपलोड करूँगा वो आपको नोटिफिकेशन के द्वारा मिलेगा। आप देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जैसे करेक्शन का जो विंडो होता है ओपन हो जाएगा, उस टाइम में भी मैं करेक्शन का जो वीडियो होता है वो मैं अपलोड कर दूँगा, ताकि आप लोगों को करेक्शन करने में कोई भी दिक्कत या प्रॉब्लम ना हो, आसानी से आप फॉर्म को करेक्शन या एडिट कर पाएंगे। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। तो चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं।